CSAT का DPP नंबर फाइव आज का अपना पहला क्वेश्चन है। How many even and odd integers n, जहां पे n की वैल्यू थर्टीन या उसके बराबर या उससे बड़ी है, या तीन सौ तेरह से छोटी है या उसके बराबर है, are of the form three k plus four. वो ये बोल रहा है कि n जो है वो थ्री के प्लस फोर दिया हुआ है, जहां पे k जो है वो कोई भी नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर का मतलब हो गया कि k की जो वैल्यू है वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहेगी, मतलब कि k की जो वैल्यू है वन से लेकर इन्फिनिटी तक कुछ भी हो सकती है। वो ये बोल रहा है कि अगर k की ये वैल्यूज पॉसिबल हैं तो ऐसे में n की टोटल कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं, क्योंकि n जो है that is three k plus four. n और k के बीच में एक रिलेशन दिया हुआ है। सिंपली वो ये बोल रहा है कि k की अलग अलग वैल्यूज यहाँ पे पुट करिए और बताइए कि n की टोटल कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं, उसमें से कितनी इवन वैल्यूज पॉसिबल हैं और कितनी ऑड वैल्यूज पॉसिबल हैं। और n जो है आप इस तरीके से निकालोगे, मतलब कि k की वैल्यू आप इस तरीके से डालोगे कि n थर्टीन के बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, या थ्री हंड्रेड थर्टीन के छोटा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए। मतलब कि अपने को दिया हुआ है n is three k plus four और n जो है that is less than equal to three one three and greater than equal to thirteen. इस तरीके से अपने को कंडीशन दी हुई है। अब k की वैल्यू क्योंकि नेचुरल नंबर है और k जो है वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे k की अलग अलग वैल्यूज डाल के n की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। अगर मैं k is equal to one लेता हूं तो ऊपर वाली इक्वेशन में k की वैल्यू वन डाल के मेरे पास आता है n is equal to seven. इस वैल्यू को मुझे रिजेक्ट करना होगा। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि n की जो वैल्यू है वो थर्टीन और थ्री वन थ्री के बीच में होनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पे k की वैल्यू वन डाल देता हूं तो n की वैल्यू आ रही है सेवन, जो कि थर्टीन से छोटा है, लेकिन हमारे को n की वैल्यू थर्टीन से बड़ी चाहिए। ट्राई करते हैं k is equal to two. अगर k is equal to two डालते हैं तो हमारे पास n की वैल्यू आती है थ्री टू सिक्स प्लस फोर टेन। मेरे को ये वैल्यू भी रिजेक्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर मैं k की वैल्यू टू डालता हूं तो n की वैल्यू टेन आती है, जो कि अगेन थर्टीन से छोटी है। अगर मैं k की वैल्यू थ्री लेता हूं तो मेरे पास आती है n की वैल्यू थर्टीन। हाँ, ये मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं क्योंकि उसने बोला है n की वैल्यू है तो थर्टीन या उससे बड़ी होगी या थ्री हंड्रेड थर्टीन या उससे छोटी होगी, तो ऐसे मैं k is equal to three में एक्सेप्ट कर सकता हूं। सिमिलरली अगर मैं k is equal to four डालता हूं तो यहाँ पे वैल्यू आती है n की थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन।
अगर मैं वैल्यू डालता हूँ k is equal to five तो मेरे पास n की वैल्यू आती है थ्री फाइव से fifteen plus four nineteen and so on. मतलब ये वैल्यूज एक्सेप्टेबल हैं। क्यों? क्योंकि n की वैल्यू जो है वो तेरह से तीन सौ तेरह के बीच में होनी चाहिए। एक काम करता हूं मैं यहाँ पे k की वैल्यू हंड्रेड डाल के देखता हूं, क्योंकि क्वेश्चन ये है कि n की कितनी वैल्यूज पॉसिबल है, उसमें कितनी इवन है और कितनी ऑड है, और k की वैल्यू जीरो से बड़ी कुछ भी हो सकती है क्योंकि k हमारे को नेचुरल नंबर की तरह दिया हुआ है। ऐसे में अगर मैं k is equal to hundred डालता हूं, मेरे पास n की वैल्यू आती है थ्री हंड्रेड एंड फोर, कि यहाँ पे k की जगह हंड्रेड डाला, hundred into three three hundred, three hundred plus four three hundred four. ये वैल्यू भी एक्सेप्टेबल है। क्यों? क्योंकि n जो है अभी भी तीन सौ तेरह से छोटा है। अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ k is equal to एक सौ तीन let us से, तो n की वैल्यू मेरे पास आती है थ्री वन थ्री। ये वैल्यू भी एक्सेप्टेबल है। क्यों? क्योंकि हमारे को दिया हुआ है कि n जो है वो तीन सौ तेरह से छोटा या उसके बराबर होना चाहिए। अगर मैं अब यहाँ पे k is equal to one zero four डालता हूँ तो मेरे पास n की वैल्यू आती है थ्री वन सिक्स। ये वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि k जो है उसकी जब हमने वैल्यू वन जीरो फोर ली तो हमारे पास n जो है तीन सौ सोलह आ रहा है, जो कि हमारी कंडीशन को वायलेट कर रहा है। मतलब कि k is equal to one नहीं ले सकते, k is equal to two नहीं ले सकते, और k is equal to hundred and three के बाद कुछ नहीं ले सकते, वरना जो अपनी वैल्यू है वो अपने ब्रैकेट के बाहर चली जाएगी। मतलब कि हमारे को यहां पे जो k की पॉसिबल वैल्यूज हैं वो k की हंड्रेड एंड वन पॉसिबल वैल्यूज दिखती हैं। K की हमारे को हंड्रेड एंड वन पॉसिबल वैल्यूज दिखती हैं। कैसे? अगर मैं काउंटिंग करूं वन से लेके हंड्रेड एंड थ्री तक तो टोटल हंड्रेड एंड थ्री नंबर्स हैं। अगर मैं सिंपल काउंटिंग करता हूं वन से लेके हंड्रेड एंड थ्री तक तो हंड्रेड एंड थ्री एलिमेंट्स हैं इसमें। लेकिन ये वाले दो जो हैं मेरे को काटने हैं, ये वाले दो जो है मेरे को निकालने हैं, तो मतलब कि वन से लेके हंड्रेड एंड थ्री तक वैसे तो हंड्रेड एंड थ्री नंबर थे, लेकिन हंड्रेड एंड थ्री में से मेरे को पहले दो नंबर निकालने पड़े, तो मेरे पास एक्चुअल में एक सौ एक पॉसिबल वैल्यूज निकलती हैं k की। K की जो टोटल पॉसिबल वैल्यूज हैं या फिर n की जो टोटल पॉसिबल वैल्यूज हैं, देखिए अगर मैं k की एक सौ एक वैल्यूज डाल रहा हूं तो मेरे पास n की भी तो एक सौ एक अलग वैल्यूज आएंगी कि अगर मैंने k is equal to three डाला, k is equal to four डाला, फाइव डाला, सिक्स डाला, फिफ्टी डाला, सिक्सटी डाला, सेवेंटी डाला, एट्टी नाइन डाला, नाइन्टी फाइव डाला, ऐसे जैसे ऐसे मैंने k की अलग अलग वैल्यूज डाली मेरे पास n की अलग अलग वैल्यूज निकल के आती हैं। मतलब कि n की मेरे पास एक सौ एक पॉसिबल वैल्यूज हैं।
101 पॉसिबल वैल्यूज हैं। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे अभी भी पूरा नहीं होता। उसने हमसे पूछा है कि आपको टोटल वैल्यूज नहीं निकालनी, आपको ये निकालना है कि इन टोटल वैल्यूज में से कितने नंबर ऑड हैं और कितने नंबर इवन हैं। हमारे को यहाँ पे ऑड और इवन का नंबर निकालना है, ठीक है। आप ये देखिए कि क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ऑड और इवन नंबर्स जो होते हैं वो हमेशा पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं। पेयर्स में एग्जिस्ट करने का मतलब होता है कि ये अगर एक पेयर है तो k is equal to three odd आ रहा है तो ये इवन आएगा, k is equal to five odd आ रहा है तो ये इसके बाद जो k is equal to six होगा वो भी इवन आएगा। मतलब कि odd even odd even odd even जो है यहाँ पे ऑल्टरनेटिवली चलता है। K की एक वैल्यू के लिए नंबर ऑड आएगा, k की दूसरी वैल्यू के लिए इवन आएगा, k की एक वैल्यू के लिए ऑड आएगा, k की दूसरी वैल्यू के लिए इवन आएगा। मतलब कि ये जो पूरा पैटर्न है ये ऑल्टरनेटिवली चल रहा है, जहां पे odd even odd even odd even इस तरीके से पैटर्न बन रहा है। मतलब कि अगर मैं दो दो के ग्रुप्स यहाँ पे बना दूं कि सपोज ये एक मैंने दो नंबर्स का ग्रुप बना दिया, मेरे को ऐसा समझ आता है कि इस दो के ग्रुप में एक ऑड है एक इवन है, अगला दो का ग्रुप बनाया उसमें एक ऑड है एक इवन है। मतलब कि अगर मैं ये k is equal to hundred and three को थोड़ी देर के लिए साइड रखूं, k is equal to hundred and three को मैं थोड़ी देर के लिए अगर साइड रखता हूं तो मेरे पास क्या बनता है, k का थ्री और फोर का एक पेयर बनता है कि अगर मैंने k three लिया फोर लिया, इसमें एक ऑड है एक इवन है। K का फाइव और सिक्स का एक पेयर लिया, k का सेवन और एट का एक पेयर लिया, नाइन और टेन का एक पेयर लिया, एंड सो ऑन। मेरे को ये दिखता है कि यहां पे टोटल मेरे ऐसे फिफ्टी पेयर्स बनेंगे, ऐसे टोटल फिफ्टी पेयर्स बनेंगे मेरे। कैसे? देखिए इसका बहुत सिंपल सा फॉर्मूला ये है कि अगर मैं वन से पेयर बनाने शुरू करूं हंड्रेड एंड टू तक, हंड्रेड एंड थ्री को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, अगर मैं वन से लेके हंड्रेड एंड टू तक पेयर्स बनाने शुरू करूं तो मेरे पास फिफ्टी वन पेयर्स निकलते हैं, करेक्ट। अगर मैं वन से लेके हंड्रेड एंड टू तक पेयर्स निकालने शुरू करता हूं तो मेरे पास फिफ्टी वन पेयर्स निकलते हैं। दो दो के ग्रुप में अगर आप इन्हें बांट दोगे तो आपके पास टोटल फिफ्टी वन पेयर्स निकल के आएंगे, ठीक है। ये जो फिफ्टी वन पेयर्स होते हैं इसमें से पहला पेयर तो आप निकाल ही दो, क्योंकि k is equal to one और k is equal to two तो हमारे को एक्सेप्ट ही नहीं करना, क्योंकि वो n की कंडीशन को वायलेट कर रहा है। मतलब कि फिफ्टी वन की जगह हमारे पास फिफ्टी पेयर निकल के आते हैं, क्योंकि जो पहला पेयर है ऑड इवन का वो हमने बाहर निकाल दिया k is equal to one k is equal to two, क्योंकि वो n की वैल्यू को सेटिस्फाई नहीं कर रहा था। अब हमारे पास बचते हैं फिफ्टी पेयर्स। फिफ्टी पेयर्स का ये मतलब होता है कि इसमें फिफ्टी बार इवन नंबर आ रहा है और फिफ्टी बार ऑड नंबर आ रहा है। पेयर्स हमने ऐसे ही तो बनाए थे कि हर पेयर में एक इवन एक ऑड, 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 इस तरीके से तो हमने सारे के सारे पेयर्स बनाए थे। अगर हमने यहाँ पे फिफ्टी पेयर्स बना दिए देखो टोटल बन रहे थे 51 पेयर्स, 1 से लेके 102 तक, 1 से लेके 102 तक 51 पेयर्स बन रहे थे। मैंने 103 को थोड़ी देर के लिए बाहर रखा क्योंकि मेरे को कैलकुलेशन आसान करनी थी। 103 जो है वो एक ऑड नंबर है, उसका अलग से पेयर बनेगा नहीं। 104 हम एक्सेप्ट कर नहीं रहे हैं, तो इसलिए मैंने 1 से लेके 102 तक एक पेयर बना दिए, 51 पेयर्स बने। K is equal to 1, k is equal to 2 को बाहर कर दिया। क्यों? क्योंकि अपने जो यहाँ पे पेयर्स हैं वो हमारे को 50 पेयर्स चाहिए सिर्फ। मतलब कि k is equal to 1 और k is equal to 2 के लिए ये पेयर काउंट नहीं होंगे क्योंकि n की वैल्यू बाहर जा रही है, इसलिए हमारे पास बचे 50 पेयर। अब इन 50 पेयर्स में हमारे पास 50 ऑड नंबर आ गए, 50 इवन नंबर आ गए। अब हमारे पास सिर्फ एक नंबर बचता है k is equal to 103। यहाँ पे हमने वैल्यू डाली तो हमने देखा n की वैल्यू आ रही है 313, जो कि एक ऑड है। 50 पेयर में 50 इवन और 50 ऑड आ गए, और आखिरी वाला जो हमने बाहर छोड़ा था k is equal to 103, ये भी हमारे पास ऑड आ गया। तो मतलब हमारे पास इन 50 पेयर्स में 50 तो इवन नंबर्स हो गए, 50 ऑड हो गए, और जो हमने एक बाहर से ऑड लिया है वो भी एक ऑड यहाँ पे ऐड हो जाएगा, मतलब कि टोटल 51 ऑड हो गए। आंसर होगा बी, 51 ऑड नंबर आ रहे हैं, 50 इवन नंबर आ रहे हैं। इस तरीके से आपको बस नंबर यहाँ पे पुट करके वैल्यूज निकालनी थी एन की, टेस्ट करना था कि के की वैल्यू कहाँ तक जाएगी, और उसके बाद पेयर बना के इवन ऑड को एलिमिनेट करना था। ये है क्वेश्चन अपना, इसका आंसर होगा बी। ये जो पूरा का पूरा CSAT DPP है, रेगुलर सीरीज चल रही है, इसके लिए आप जो है मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। पॉलिटी और आईआर के करंट अफेयर्स भी चालू हो चुके हैं, उसके लिए आपको पूरे हैंडआउट जो है मेरे Telegram चैनल पर मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसे ज्वाइन करेंगे। साथ के साथ अनअकैडमी पे एक्सटेंशन ऑफर चालू है, जहां पे आप एक साल के सब्सक्रिप्शन पर 2 महीने का एक्सटेंशन, 18 महीने के सब्सक्रिप्शन पर 4 महीने का और 36 महीने के एक्सटेंशन सब्सक्रिप्शन पर 6 महीने का एक्सटेंशन ले सकते हैं। आपको यूज करना है referral code Mudit Gupta for extension. Unacademy में price hike, annual price hike जो होता है साल में एक बार जो सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस बढ़ते हैं वो बहुत जल्दी बढ़ने वाला है। साथ के साथ अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है तो आपको फ्री अनअकैडमी की तरफ से मेंस क्यूवीपी प्रोग्राम मिलेगा दिल्ली में, और मेंस क्लियर होने पे फ्री इंटरव्यू गाइडेंस मिलेगा अनअकैडमी पे। सिलेक्शन ना होने पर आपको और एक्सटेंशन मिलेगा अनअकैडमी की साइड से। यूज करेंगे Referral Code Mudit Gupta. अपना अगला क्वेश्चन है कि अगर ए और बी दो ऑड प्राइम नंबर्स हैं, देखिए यहां पे आपको कंडीशन ध्यान रखनी है क्यों कह रहा है ऑड भी हैं और प्राइम भी हैं। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है कि इनमें सेम वैल्यू नहीं आएगी, कि दोनों 7, दोनों 11 या फिर दोनों 13, दोनों 17 नहीं हो सकते, मतलब कि दोनों की वैल्यू अलग होगी। और यहां पे ए की जो वैल्यू है वो बी से बड़ी होगी, तो कह रहा है A square minus B square can never be divided by, मतलब कि वो ये बोल रहा है कि आप अलग अलग प्राइम नंबर की वैल्यूज अज्यूम करिए और ये बताइए कि जो A square minus B square होता है क्या हम उसको 13 से, 11 से या 17 से कभी डिवाइड कर सकते हैं या कभी डिवाइड नहीं कर सकते। मतलब कि ए और बी की अलग अलग वैल्यूज पुट करने पे क्या हमारे पास कभी कोई ऐसा A square minus B square में नंबर आएगा जो 13, 11 या फिर 17 से डिविजिबल होगा। ठीक है, हमारे को दिया हुआ है कि ए और बी जो है they are odd prime numbers.
odd prime numbers, और यहां पे हमारे को दिया हुआ है ए जो है वो बी से बड़ा है, ठीक है। हमारे को वैल्यू निकालनी है a square minus b square की। आप एक बात बताइए, क्या हम ये लिख सकते हैं कि a square minus b square जो है that is equal to a plus b into a minus b, ठीक है। अब हमारे को ये बताना है कि क्या ए और बी की ऐसी कोई वैल्यू पॉसिबल है जहां पर ए और बी दोनों ऑड हैं, प्राइम है, और ए और बी क्या उनका जो ये a square minus b square है, क्या ये कभी थर्टीन से डिविजिबल होगा, क्या ये कभी इलेवन से डिविजिबल होगा, क्या ये कभी सेवनटीन से डिविजिबल होगा, या ऐसा कोई भी केस पॉसिबल नहीं है जहां पे ये जो तीनों नंबर हैं कहीं ना कहीं डिवाइड कर रहे हैं और इनमें से कोई केस पॉसिबल नहीं है। वो कह रहा है can never be divided by, can never be divided by. समझते हैं, केस वन लेते हैं, केस वन इज थर्टीन। हमारे को ये टेस्ट करना है कि ये जो a square minus b square है, यानी कि a plus b into a minus b, क्या ए और बी की कोई ऐसी वैल्यू पॉसिबल है जहां पर ये जो थर्टीन है ये इनको डिवाइड करे। मतलब कि हमारे को ये निकालना है कि a plus b into a minus b, क्या ये थर्टीन से पूरा डिवाइड होता है या नहीं होता। हमारे को सिंपली ये निकालना है ए और बी की अलग अलग वैल्यूज के लिए। अब आप ये देखिए कि आपको यहां पे एक ट्रिक लगानी है। ट्रिक आपको ये लगानी है कि आप ए और बी की ऐसी ऑड प्राइम वैल्यू सोचिए, ए और बी की ऐसी ऑड प्राइम वैल्यू सोचिए जिनको जब मैं इस ब्रैकेट में पुट करूं तो कोई थर्टीन का मल्टीपल आ सकता है क्या। मतलब कि आप ए और बी की कोई ऐसी ऑड प्राइम वैल्यू सोचिए जहां पे ए जो है बी से बड़ा है और उनको जब मैं इस ब्रैकेट के अंदर पुट करता हूं तो वो थर्टीन से डिविजिबल हो जाए। क्या ऐसी कोई वैल्यू पॉसिबल है? अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो हमारे को दिखता है कि अगर मैं ए की वैल्यू ट्वेंटी नाइन ले लूं और बी की वैल्यू मैं थ्री ले लूं तो मेरे को दिखता है ए ऑड प्राइम है, ट्वेंटी नाइन जो है ऑड भी और प्राइम भी है, बी जो है वो भी ऑड भी और प्राइम भी है। ऐसे में अगर मैं यहाँ पे ए और बी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूं twenty nine plus three into twenty nine minus three, तो मेरे को दिखता है कि ये पूरा का पूरा डिवाइड हो रहा है। मतलब कि हाँ, ए और बी की ऐसी ऑड प्राइम वैल्यूज पॉसिबल हैं जहां पर जो रिजल्ट आएगा वो थर्टीन से डिविजिबल है। तो आंसर थर्टीन नहीं हो सकता क्योंकि वो पूछ रहा है कि a square minus b square can never be divided by.
हमने a और b की ऐसी वैल्यू निकाल ली जहां पे a square minus b square is divisible by thirteen. वो पूछ रहा है can never be divided by. यहां पे ये क्वेश्चन मैंने ओरली ऐसे करा, इतना इजीली ऐसे करा क्योंकि मैंने इस a square minus b square को ब्रेक कर लिया था और अब मैंने अपना दिमाग इस तरीके से चलाया कि मेरे को a और b की ऐसी वैल्यू सोचनी है जहां पर a और b उनको अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूं तो थर्टीन का कोई मल्टीपल आ जाए। क्या ऐसा कोई कॉम्बिनेशन पॉसिबल है? मेरे को ट्वेंटी नाइन और थ्री के फॉर्म में ऐसा कॉम्बिनेशन मिल गया। सिमिलरली अगर हम केस टू लेने की कोशिश करें तो अपना केस टू बनता है इलेवन। मेरे को अब ऐसे ऑड प्राइम नंबर सोचने हैं कि जहां पर कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन लगा के, कुछ ऐसे ऑड प्राइम नंबर सोच के उनका जो डिफरेंस है वो इलेवन आना चाहिए। मतलब ए और बी की जो वैल्यूज हैं वो कुछ ऐसी वैल्यूज लूं कि यहां पे कोई इलेवन का मल्टीपल आना चाहिए, कोई इलेवन का मल्टीपल आना चाहिए। अगर मैं ए की वैल्यू ट्वेंटी नाइन मान लूं और बी की वैल्यू सेवन मान लूं, मेरे को पता है ए ट्वेंटी नाइन ऑड प्राइम है, बी सेवन ऑड प्राइम है, तो मेरे पास आ रहा है twenty nine plus seven into twenty nine minus seven upon eleven, मतलब कि twenty nine plus seven into twenty nine minus seven क्या होता है ट्वेंटी टू अपॉन इलेवन। मेरे को दिख गया ये इलेवन से डिवाइड हो रहा है पूरा, मतलब कि a is equal to twenty nine और b is equal to seven के लिए यहां पे इलेवन से कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है, मतलब कि a square minus b square जो है a plus b into a minus b, ये इलेवन से पूरा डिविजिबल है। आंसर इलेवन भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि वो पूछ रहा है can never be divided by. हमने देखा वो इलेवन से डिवाइड हो रहा है ट्वेंटी नाइन और सेवन के लिए। अगर हम निकालते हैं केस नंबर थ्री सेवनटीन के लिए, सेवनटीन के लिए अब हमारे को क्या प्रूफ करना है कि a plus b into a minus b जो है वो सेवनटीन से डिविजिबल है। मेरे को ए और बी की ऐसी वैल्यू निकालनी है, मतलब ए और बी की मेरे को ऐसी वैल्यू लेनी है जहां पर मेरे को ए और बी की ऐसी वैल्यू लेनी है जहां पर ये जो ए माइनस बी है ए प्लस बी है ये सेवनटीन का मल्टीपल आ जाए। तो अगर मैं ए को सपोज करिए फोर्टी वन मान लूं और बी को मैं सेवन मान लूं तो मेरे पास क्या आता है forty one plus seven into forty one minus seven upon seventeen, मतलब कि forty eight into thirty four upon seventeen two. मेरे को दिख रहा है कि ये जो नंबर है मैंने फोर्टी वन लिया, ऑड प्राइम है, हाँ प्राइम भी है और ऑड भी है, सेवन जो है ऑड भी है प्राइम भी है, ए जो है बी से बड़ा भी है, सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है। अगर मैं इसको a square minus b square that is a plus b into a minus b करता हूँ तो मेरे पास सेवनटीन से डिविजिबल एक नंबर आता है, मतलब कि ये सेवनटीन से भी डिविजिबल है। उसने पूछा किससे डिविजिबल नहीं है, आंसर होगा D none of the above. मैंने सिंपली क्या करा, जो आइडेंटिटी होती है a square minus b square is equal to A plus B into A minus B. इसको मैंने सिंपली ओपन अप करा, A square minus B square is equal to A plus B into A minus B. Simply मैंने इसको ओपन अप करा, क्वेश्चन की कंडीशन के हिसाब से ए और बी की अलग अलग वैल्यूज नहीं पुट करी और देखा कि किससे डिविजिबल है किससे डिविजिबल नहीं है। आंसर होगा डी, राइट। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अनअकैडमी सब्सक्राइब करने के लिए यूज करेंगे referral code Mudit Gupta. Extension offer सिर्फ 8 जुलाई तक वैलिड है, जहां पे GS, CSAT, current affairs optional पूरी तैयारी एक जगह करेंगे। साथ में अनअकैडमी का प्रॉमिस ऑफर, प्रीलिम्स क्लियर होने पे मेंस का क्वालिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम दिल्ली में 2024 में करवाया जाएगा। एनरोल करेंगे using the referral code Mudit Gupta. अगला सवाल है, अगर P की वैल्यू है 101 टू द पावर 100 और Q की वैल्यू है 100 टू द पावर 101, कह रहा है कि P और Q के बीच का रिलेशन क्या है। कह रहा है इसका रिलेशन निकालो। अब एक काम करते हैं, इधर दोनों साइड्स पे 100 टू द पावर 100 से डिवीजन कर देते हैं, दोनों साइड्स को 100 टू द पावर 100 से डिवाइड कर देते हैं। अगर मैं इस नंबर को 100 टू द पावर 100 से डिवाइड करता हूं और इसको 100 टू द पावर 100 से डिवाइड करता हूं, तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं ऐसे। यहां पे जो 101 पावर थी 100 की, वो इन 100 पावर से माइनस हो गई, अपने पास क्या बचता है 100 की पावर 1। और यहां पे मैंने कॉमन ब्रैकेट ले लिया क्योंकि ये पावर सेम थी, ब्रैकेट कॉमन कर दिया, 100 अपॉन 101, 101 अपॉन 100 that is 1.01 to the power 100 और ये है 100। इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है? अगर हम सॉल्व करके देखें तो 1.01 टू द पावर 100 आता है समवेयर अराउंड 2.7 और हमारे पास ये तो 100 ही रहेगा। आंसर है कि जो Q की वैल्यू है ज्यादा बड़ी है, आंसर होगा B। सिंपल मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाना था हमारे को, बेसिकली ये बताना था कि किसकी वैल्यू बड़ी है। तो ऐसे में जब भी आपको इस प्रकार का सवाल दिया जाए, आप क्या करेंगे, एक कॉमन नंबर से डिवाइड करिए जिससे कि आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन थोड़ा सा आसान हो। मैंने इसलिए दोनों को 100 टू द पावर 100 से डिवाइड कर दिया, सेम नंबर से आप डिवाइड कर सकते हैं दोनों साइड्स पे, और फिर देखा कि क्या आंसर आ रहा है। क्लियरली मेरे को दिखता है कि 100 जो है वो 2.7 से बड़ा है और इसलिए आंसर होगा बी। अनअकैडमी में सब्सक्राइब करेंगे using the referral code Mudit Gupta. Telegram channel join करेंगे for all the updates. Unacademy का प्राइस है जल्दी होने वाला है, साथ के साथ Aarambh बैचेस शुरू हो रहे हैं 2024 के लिए 8 जुलाई से, इंग्लिश और हिंदी में बैचेस शुरू हो रहे हैं 10 जुलाई से। ऑल्सो अपना ऑप्शनल कार्निवल चालू है। अनअकैडमी का अल्ट्रा कॉम्बैट टेस्ट होने वाला है 9 जुलाई को, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। काफी समय बाद ये टेस्ट हो रहा है और इसकी आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। यूज करेंगे Referral Code ऑफलाइन में सब्सक्राइब करने के लिए Mudit Gupta. Let's crack it.